हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube चैनल hindikibindi में। तो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन जो एग्ज़ाम हुआ था उसके क्वेश्चन पेपर के बारे में। हिंदी साहित्य का जो क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन paper 2, प्रश्न पत्र 2। तो इसके बारे में बता दूं कि इसमें तीन पेपर होते हैं। प्रथम प्रश्न पत्र जो होता है वो आपका एमए में जो मास्टर्स में सब्जेक्ट होता है उससे रिलेटेड होता है। सेकंड पेपर भी आपका मास्टर्स से रिलेटेड होता है और थर्ड पेपर जो होता है वो राजस्थान की जो जीके होती है उससे रिलेटेड होता है। तो आज हम बात कर रहे हैं paper 2 हिंदी साहित्य की। तो ये जो है वो 2014 का एग्ज़ाम था, जो कि 2016 में ये एग्ज़ाम लिया गया था। तो आज हम इसी के प्रश्न पत्र की चर्चा करेंगे। तो ये इसमें जो क्वेश्चनों की संख्या होती है वो होती है डेढ़ सौ, वन फिफ्टी, और टाइम जो इसका होता है वो होता है 3 घंटे। तो चलिए हम पहला प्रश्न देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, हिंदी के प्रारंभिक काल को आदिकाल नाम देने वाले हैं। तो आदिकाल जो ये नाम देने वाले हैं वो कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसको आदिकाल नाम दिया था। तो दोस्तों ये आंसर्स जो है वो उनकी जो आंसर की आई थी उसके आधार पर ये आधारित आंसर्स है। गोरखनाथ की साधना पद्धति का नाम है हठ योग साधना। तो गोरखनाथ की जो साधना पद्धति है उसका नाम है हठ योग साधना। अगला प्रश्न है, हेमचंद्र का सिद्ध हेम शब्दानुशासन है। तो हे ये जो शब्दानुशासन है वो है व्याकरण ग्रंथ। अगला प्रश्न है, पाहुड़ दोहा ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? तो पाहुड़ दोहा के रचयिता जो है वो है राम सिंह। मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ, यह कथन किस लेखक का है? तो ये कथन जो है वो अमीर खुसरो का है। तो ये वाक्य जो है वो अमीर खुसरो ने कही है। अगला प्रश्न है, देसी बना सबजन मिठा, देसी भाषा के विकास के मिठास का यह वर्णन करने वाले रचनाकार का नाम है। तो ये बात किस रचनाकार ने कही है? तो विद्यापति ने। तो ये बात विद्यापति ने कही है।
शार्गधर पद्धति किस विधा की रचना है? तो ये जो है वो एक सुभाषित संग्रह है। ये एक सुभाषित संग्रह है। अगला प्रश्न है, मैथिल कोकिल के नाम से जाने जाते हैं। तो मैथिल कोकिल के नाम से जाने जाते हैं वो है विद्यापति। अगला प्रश्न है, बीसल देव रासो की नायिका का नाम क्या है? तो बीसल देव रासो की जो नायिका है वो है राजमती। रणमल छंद काव्य के रचनाकार हैं। तो रणमल छंद जो है वो श्रीधर का रच, की रचना है। अगला प्रश्न है, कबीरदास के काव्य में विद्यमान भावात्मक रहस्यवाद की झलक का कारण है सूफी सत्संग का प्रभाव। तो उनकी जो रहस्यवाद की जो भावना आती है उनके काव्य में, वो सूफी सत्संग का उनका प्रभाव है। अगला प्रश्न है, निर्गुण पंथियों में सबसे अधिक शिक्षित और शास्त्रज्ञ थे। तो निर्गुण पंथियों में जो सुंदरदास थे वो सबसे अधिक पढ़े लिखे थे, शिक्षित थे। अगला प्रश्न है, अगुण ही सगुन ही नहीं कुछ भेदा उक्ति है तुलसीदास की। तो ये जो है वो तुलसीदास की पंक्ति है। अगला है, साहित्य को सुर सरिसम सबका हितकारी घोषित किया है। तो ये जो है वो तुलसीदास ने, गोस्वामी तुलसीदास ने इसको घोषित किया है। अगला प्रश्न है, बरवे रामायण के नामकरण का आधार है। तो इसको हम इस तरीके से भी याद कर सकते हैं कि बरवे रामायण के ना, तो बरवे रामायण है तो ये बरवे छंद का इसमें प्रयोग हुआ है। अगला है, तुलसीदास को लोकनायक कहने वाले हैं। तो ये है जॉर्ज ग्रेसन। तो जॉर्ज ग्रेसन ने उन्हें लोकनायक की उपाधि दी है। रामलला नहछू रचना की शैली है। तो इसकी शैली क्या है? अवधि लोक गीतों की। इसमें अवधि लोक गीतों का प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न है, सूर सुरसागर का सबसे मर्म स्पर्शी और वाग वैधर वैध वैविध्यपूर्ण अंश है। तो इसमें जो भ्रमर गीत है वो सबसे मर्मस्पर्शी प्रसंग है। अगला प्रश्न है, और सब गढ़िया नंददास जड़िया उक्ति में नंददास की किस विशेषता की ओर संकेत है? तो इसमें जो है वो नंददास की जो शब्द प्रयोग है उसकी ओर इसका संकेत है।
मीराबाई की उपासना पद्धति थी। तो मीराबाई की जो उपासना पद्धति थी वो थी माधुर्य भाव की। ये प्रश्न ugcnet में भी कई बार आ चुका है। भीषण भूषण बिनु न बिराजई कविता वनित मित उक्ति में कवि केशव ने अपनी कैसी अभिरुचि प्रकट की है? तो ये जो है वो है अलंकार प्रियता। ऋतु वर्णन करने वाले कवियों में सर्वश्रेष्ठ कहे गए हैं। तो ऋतु का वर्णन करने में जो सबसे अधिक है वो है सेनापति। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल रीतिकाल का प्रथम आचार्य किसे मानते हैं? तो शुक्ल जी ने जो है वो चिंतामणि को रीतिकाल का प्रथम आचार्य माना है। अगला प्रश्न है, महाराज जसवंत सिंह के द्वारा रचित लक्षण ग्रंथ का नाम क्या है? तो भाषा भूषण। अगला है, अली कली की सो बधियो आगे कौन हवाल उक्ति में कवि बिहारी का कौन सा रूप प्रकट हुआ है? दार्शनिक रूप, प्रवचनकर्ता रूप, उद्बोधक, क्योंकि यहाँ वो उद्बोधक के रूप में प्रकट हुए हैं, उसको समझा रहे हैं। जयपुर नरेश जगत सिंह के आश्रम में रहते हुए पद्माकर ने कौन सा लक्षण ग्रंथ लिखा था? तो जगत विनोद, जगत विनोद जो है वो लिखा था। रामचंद्र शुक्ल ने पद्माकर की भाव मूर्ति विधायिनी कल्पना की प्रशंसा क्यों की है? तो पद्माकर की प्रशंसा जो है वो क्यों की है? भाषा की ललित पदावली के कारण, लाक्षणिक शब्दों की छटा के कारण, सुंदर कोमल भाव तरंग के कारण, इन तीनों गुणों से युक्त शैली के कारण। तो इन तीनों गुणों से युक्त शैली के कारण। किशनगढ़ के भक्त कवि महाराज सावंत सिंह साहित्य के क्षेत्र में किस नाम से जाने जाते हैं? तो वो जाने जाते हैं नागरी दास के नाम से। भारतेंदु के हिंदी योगदान का स्वरूप है स्वयं रचनाएं लिख के, समाचार पत्र निकाल के, भारतेंदु मंडल का गठन करके, इनमें सभी साधनों के माध्यम से। तो भारतेंदु ने जो है वो ये सभी कार्य किए हैं, तो इन सभी साधनों के माध्यम से। हिंदी को आर्य भाषा कहकर प्रयोग और प्रचार का विषय बनाने वाले थे तो वो थे दयानंद सरस्वती। तो दयानंद सरस्वती ने जो है हिंदी को प्रचार प्रसार का माध्यम बनाया था। हिंदी भाषा के परिमार्जित रूप को निर्धारित करने वाली पत्रिका है तो वो है सरस्वती पत्रिका। अगला है, गोदान उपन्यास को गद्य में प्रस्तुत महाकाव्य कहा जाता है क्योंकि उसमें भारतीय जीवन का यथार्थ चित्रण है, तो ये सही है। सामान्य आदमी की अच्छाइयों का विवेचन है, तो ये भी सही है। सामाजिक संस्कारों का सूक्ष्म अभिनिवेश है, तो ये भी सही है। तो इनमें से सभी, ये इसका आंसर है। अगला प्रश्न है, यशपाल के झूठा सच उपन्यास की लोकप्रियता का कारण क्या है? तो उसका जो कारण है वो है उसमें भारत विभाजन की वेदना की यथार्थ प्रस्तुति है। पुरस्कार कहानी किसकी रचना है? तो पुरस्कार जो है वो जयशंकर प्रसाद की रचना है। प्रखर साम्यवादी आलोचक शर्मा। शिव शंभू का चिट्ठा नामक व्यंग्यात्मक निबंध के लेखक हैं तो बाल मुकुंद गुप्त। तो गुप्त नाम से भी हम याद कर सकते हैं कि गुप्त तो चिट्ठी। तो अगला प्रश्न है, हरिऔध कृत उस महाकाव्य का नाम लिखिए जिसमें संस्कृत छंदों का प्रयोग हुआ है। तो वो है प्रिय प्रवास। ये खड़ी बोली का महाकाव्य है, इसमें जो है वो संस्कृत छंदों का प्रयोग हुआ है। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभु स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। यह प्रयाण गीत कहाँ से लिया गया है? तो ये गीत जो है वो चंद्रगुप्त नाटक से लिया गया है, जयशंकर प्रसाद कृत। क्या भूलूं क्या याद करूं कृति के रचनाकार हैं हरिवंश राय बच्चन। भारत भारती की रचना का उद्देश्य है अतीत से प्रेरणा ग्रहण करना, वर्तमान को सार्थक बनाना, भविष्य का निर्माण करना, इनमें से सभी। तो इसका जो आंसर है वो है इनमें से सभी। अगला जो है वो प्रश्न है सुमेलित करने वाला। तो तो भक्तमाल जो है वो तो भक्तमाल नाभादास की रचना है। भक्त नामावली जो है वो नरहरिदास की रचना है। गोसाई चरित जो है वो वेणी माधव की रचना है। दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता जो है वो गोकुलनाथ की रचना है। तो ये जो है इसका टू जो है वो सही आंसर है। अगला है, ये भी मिलान ही है। सिद्ध सामंत काल, ये जो बात है वो राहुल सांकृत्यायन ने कही थी। उसके बाद है चारण काल, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। प्रारंभिक काल जो है वो मिश्र बंधु ने कही थी और आदि काल जो है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कही थी। तो इसका जो फर्स्ट सही आंसर होगा। अगला है, ये स्थापना और तर्क का है क्वेश्चन। जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ साहित्य के स्वरूप में परिवर्तन नहीं होता है, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। तो इसका जो आंसर है वो है ए गलत है और आर जो है इसका सही है। अगला है इस्तवार द ला लितेरातुर एंदुए एंदुतानी नामक ग्रंथ किस भाषा में लिखा गया है? तो ये जो है वो फ्रेंच भाषा की रचना है। अगला है, पहले जैसे गाहा, गाथा या गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता था, वैसे ही पीछे डैश कहने से अपभ्रंश या लोक प्रचलित काव्य भाषा का बोध होने लगा। आचार्य शुक्ल के इस कथन में के रिक्त स्थान में होगा, तो यहाँ होगा दोहा या दूहा। अगला है, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने सरहपाद को हिंदी का प्रथम कवि माना है? तो सरहपाद ने, राहुल सांकृत्यायन ने जो है वो सरहपाद को प्रथम कवि माना है। आचार्य शुक्ल ने रासो शब्द का संबंध किस शब्द से माना है? तो इन्होंने जो है वो रसायन शब्द से रासो रासो शब्द की उत्पत्ति मानी है। पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ के आधार पर पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानने वाले रचनाकार हैं, तो वो हैं डॉक्टर वूलर।
अगला है गद्य पद्य मिश्रित चंपू काव्य की प्राचीनतम हिंदी कृति कौन सी है? तो वो जो कृति है वो है राउल वेल। अगला है निम्नलिखित ग्रंथों को उनके रचनाकारों से आ, सुमेलित करना है। तो बीसल देव रासो जो है वो है नरपति नाथ और दोहा कोश सरहपाल। दोस्तों ये जो टू है वो इसका सही आंसर है। अगला है पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य है ऐसा मानने वाले विद्वान हैं। तो ये जो है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अगला आ, अगला प्रश्न है इनमें से कौन सा ग्रंथ आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा नहीं लिखा गया है? तो हिंदी साहित्य की भूमिका जो है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखी है। हिंदी साहित्य उद्भव और विकास ये भी उनकी लिखी हुई है। हिंदी साहित्य का आदिकाल ये भी उन्होंने लिखा है। तो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास जो है ये उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक नहीं है। अगला है the modern vernacular literature of northern Hindustan का अनुवाद हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास करने वाले लेखक हैं। तो ये जो इसका अनुवाद किया था वो है किशोरी लाल गुप्त। अगला है स्वतंत्र पुस्तक के रूप में प्रकाशित होने से पूर्व आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास किस रूप में प्रकाशित हुआ था? तो ये जो है वो हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में प्रकाशित हुआ था। सोलहवीं सत्रहवीं शती के युग को भक्ति काल को हिंदी काव्य का स्वर्ण युग मानने वाले प्रथम विद्य विद्वान हैं। तो उसको माना है जॉर्ज गिर्सन ने। अगला है हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली, अतः रीति काल का आरंभ उन्हीं उन्हीं से मानना चाहिए। इस कथन के लेखक हैं तो इसे जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो है चिंतामणि को रीतिकाल का प्रथम कवि माना है। तो ये रामचंद्र शुक्ल का कथन है। तो अगला है हिंदी का स्थापना है हिंदी काव्य क्षेत्र में कवि और आचार्य एकीकरण का प्रभाव अच्छा नहीं रहा।
तर्क, क्योंकि आचार्यत्व के लिए जिस सूक्ष्म पर्यालोचन शक्ति की अपेक्षा होती है उसका विकास नहीं हो पाया। तो ये जो है वो दोनों कथन जो इसके हैं वो सही हैं। अब अगला प्रश्न देखते हैं। आचार्य शुक्ल ने आदिकाल की सबसे प्रधान साहित्यिक घटना किसे माना है? तो गद्य का आविर्भाव, इसे प्रधान घटना माना है। अगला प्रश्न है, आदिकाल में खड़ी बोली को काव्य की भाषा बनाने वाले पहले कवि कौन हैं? तो वो है अमीर खुसरो। जो आदिकाल के कवि हैं उन्होंने खड़ी बोली का प्रयोग किया है। आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। शुक्ल जी के उक्त कथन का आशय है कि विद्यापति के पद अधिकतर श्रृंगार के ही हैं। तो ये जो है इसका आशय है। अगला है, कबीर परिचय के रचनाकार कौन है? तो कबीर परिचय के जो रचनाकार है वो है अनंत अनंत दास। तो कबीर परिचय के जो रचनाकार है वो है अनंत दास। अगला प्रश्न है, कबीर के परलोकवास होने पर उनकी गद्दी किन्हें मिली? तो उनकी गद्दी जो है वो धर्मदास को मिली। धर्मदास जो है उनके शिष्य थे। अगला है, संत रज्जब द्वारा दादू दयाल की समग्र रचनाओं का संकलन किस नाम से किया गया? तो वो है अंगवधु। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संत का साधना क्षेत्र कभी भी राजस्थान नहीं रहा? तो वो है मलूक दास। दार्शनिक विचारधारा की दृष्टि से भेदाभेदवादी विचारधारा से संबंधित संत का नाम है, तो वो है गुरु नानक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संत रामानंद का शिष्य नहीं है? तो वो है धर्मदास, क्योंकि धर्मदास जो है वो कबीर के शिष्य थे। अगला प्रश्न है, ये जो है वो मिलान का है। तो मृगावती, मृगावती जो है वो किसकी रचना है? कुतुबन की। सत्यवती कथा, ईश्वरदास, चंदायन, मुल्ला दाऊद, हंसावली, असायत। तीन। तो अगला प्रश्न है, तो निम्नलिखित दार्शनिक मतों को उनके आचार्यों के साथ सुमिलित कीजिए। विशिष्ट द्वैतवाद, तो विशिष्ट द्वैतवाद जो है वो है रामानुजाचार्य, शुद्धाद्वैतवाद वल्लभाचार्य, अद्वैतवाद शंकराचार्य और द्वैताद्वैतवाद मध्वाचार्य। तो इसका जो सही आंसर है वो है तीन। तो अब अगला प्रश्न लेते हैं। नीचे दी गई रचनाओं के आधार पर उत्तर दीजिए। दोहावली, हनुमानाष्टक, रामध्यान मंजरी, वैराग्य संदीपनी, किस विकल्प में सभी रचनाएं तुलसी कृत नहीं है? तो इनमें से कौन सी रचना जो है वो तुलसीदास कृत नहीं है? तो वो है हनुमानाष्टक और रामध्यान मंजरी, ये दो जो है वो तुलसीदास की नहीं है। अगला है, भक्ति काल में किस कवि का ब्रज और अवधि दोनों भाषाओं पर समान अधिकार था? तो वो थे तुलसीदास जी, जिनका दोनों भाषाओं पर अधिकार था। अगला है, तुलसीदास कृत कौन सी रचना ब्रज भाषा में है? तो वो है गीतावली। तो उनके द्वारा कृत जो गीतावली है वो ब्रज की रचना है। अगला है, कर्म जोग पुण्य ज्ञान उपासन सभी भ्रम भरमायो, इस काव्य पंक्ति के रचनाकार हैं। तो ये जो इसके रचनाकार हैं वो है तुलसीदास। अगला है, दादू पंथ का प्रधान पीठ दादू द्वारा जो बनाया गया था वो कहाँ पर स्थित है? तो ये जो है वो नरैना में, यानी जयपुर, नरैना जयपुर में स्थित है। अगला है, अष्टछाप की प्रतिष्ठा करने वाले आचार्य कौन हैं? तो अष्टछाप की जो स्थापना की थी वो है गोसाई विट्ठलनाथ। अगला है, राधा वल्लभ संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया? तो राधा वल्लभ संप्रदाय का जो प्रवर्तन था वो हित हरिवंश ने किया था। निम्नलिखित में से कौन सी रचना मीरा द्वारा नहीं रची गई है? तो ये जो प्रेम वाटिका है वो मीराबाई की रचना नहीं है। बाकी गीत गोविंद का टीका, राग सोरठ के पद, नरसी का मायरा, ये सारे गीत आ, मीरा के द्वारा रचित है। प्रेम वाटिका जो है वो रस खान की रचना है। अगला है, निम्न इनकी उंगलियां ऐसी लुभावनी हुई कि बिहारी आदि परिवर्ती कवि भी उनमें से बहुतों का अपहरण करने का आचार्य शुक्ल करने का लोभ न रोक सके। आचार्य शुक्ल की यह उक्ति किस कवि के विषय में है?
तो ये जो है वो रहीम के विषय में उन्होंने ये कथन कहा है। अगला प्रश्न है, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए, इस काव्य पंक्ति के रचनाकार हैं तो वो है रहीम। तो इसके जो रचनाकार हैं वो है रहीम। अगला है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ की रचना नंददास ने नहीं की है? तो रास पंचाध्यायी नंददास की रचना है, अनेकार्थ मंजरी नंददास की रचना है, श्याम सगाई नंददास की रचना है, जो गीत गोविंद का टीका है ये मीरा की रचना है। तो अब अगला प्रश्न लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संत अकबर के बुलावे पर फतेहपुर सीकरी गया था? तो वो था कुंभनदास। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित लक्षण ग्रंथों को उनके आचार्यों के साथ कवि कल्पतरु, चिंतामणि, ललित कलाम, मतीराम, भावविलास देव हो गया, और काव्य निर्णय जो है वो है भिखारी दास की रचना है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ये। अगला है, निम्नलिखित काव्य ग्रंथों को उनके रचनाकार से सुमेलित करो। तो गंगा लहरी पद्माकर की रचना है, गंगा लहरी पद्माकर की रचना है, इश्कनामा बोधा की रचना है, शिवा बावनी भूषण की रचना है, और विरह लीला घनानंद की रचना है। तो इसका ये जो है वो सही आंसर है। अगला है, निम्न आ, निम्न इनमें से किस विकल्प के सभी लक्ष ग्रंथ लक्षण ग्रंथ हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है भाषा भूषण, ललित कलाम, कवि कल्पतरु और काव्य रसायन, इनका सही अनुक्रम है। अगला प्रश्न है, नीचे दी गई रचनाओं के आधार पर उत्तर दीजिए। अष्टयाम, अलंकार माला, राग रत्नाकर, अंग दर्पण किस विकल्प की सभी रचनाएं देव की नहीं है? तो इनमें से कौन सी रचना देव की नहीं है? तो अलंकार माला और अंग दर्पण, बी और डी, जो है वो देव की रचना नहीं है। अगला है, किसी कवि का यश उसकी रचनाओं के परिमाण के हिसाब से नहीं होता, बल्कि गुण के हिसाब से होता है। शुक्ल जी का यह कथन किस रीतिकाल कवि के संबंध में है? तो ये जो है वो बिहारी के संबंध में ये बात कही गई है। अगला है, जन्म काल के अनुसार इन कवियों का सही अनुक्रम है। तो सबसे पहले इसमें आएगा केशव, फिर चिंतामणि, फिर देव और फिर पद्माकर। अगला है, तो इसमें जो तर्क और स्थापना वाला क्वेश्चन है ये, इस काल को रीति काल कहने में किसी भी प्रकार का अपव्याति दोष न होगा। तर्क, क्योंकि प्रत्येक कवि द्वारा इनमें श्रृंगार को न्यूनाधिक रूप से ग्रहण किया जाना भी तो एक विशेष प्रकार की रीति ही है। तो ये जो है वो दोनों कथन जो इसमें दोनों कथन जो है वो सही है। तो अब अगला प्रश्न है, इनमें से आ, किस ग्रंथ में सभी काव्यांगों का विवेचन सर्वांग विवेचन किया गया है? तो कवि कल्पतरु जो है वो सर्वांग विवेचन इसमें किया गया है। आगे के सुकवि रिझी है तो कविता ना तो राधिका कन्हाई सुमिरन को बहानो है, इन काव्य पंक्तियों के रचयिता हैं। तो इसके जो रचयिता हैं वो है भिखारी दास। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ मतीराम द्वारा नहीं रचा गया है? तो मतीराम की रचना कौन सी नहीं है? तो वो है रस रहस्य। ये जो है वो मतीराम की रचना नहीं है। अगला है, उनकी विरह ताप की अत्युक्तियों को में दूर की सूझ और नाजुक ख्याली बहुत कुछ फारसी की शैली है। शुक्ल जी का यह कथन किस कवि के विषय में है? तो ये जो है वो बिहारी के विषय में कही गई है। अब अगला क्वेश्चन जो है स्थापना और तर्क का है। उनके द्वारा बड़ा भारी कार्य यह हुआ कि रसों और अलंकारों के बहुत ही सरस और हृदयग्राही उदाहरण अत्यंत प्रचुर परिमाण में उपस्थित हुए। तर्क, क्योंकि इन रीति ग्रंथों के कर्ता भावुक, सहृदय और निपुण कवि थे। तो ये जो है वो दोनों सही हैं। अगला है, भूषण की कविता की कीर्ति संबंधी एक अविचल सत्य का दृष्टांत है। तर्क, क्योंकि जिसकी रचना को जनता का हृदय स्वीकार करता है उस कवि की कीर्ति तब तक बर, बराबर बनी रहती है जब तक उसकी स्वीकृति बनी रहती है। तो ये दोनों कथन जो है वो सही है।
हम अगला प्रश्न है, प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जबानदानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रज भाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ है। आचार्य शुक्ल का यह कथन किस कवि के विषय में है? रीतिकाल के किस कवि के विषय में है? तो ये कथन जो है वो घनानंद के विषय में कही गई है। अगला है, इनका सा अर्थ सौष्ठव और नवोन्वेष बिरले ही कवियों में मिलता है। रीतिकाल के कवियों में ये बड़े ही प्रगल्भ और प्रतिभा संपन्न कवि थे। शुक्ल की, शुक्ल जी का उक्त कथन किस कवि के संबंध में है? तो ये जो है वो देव के विषय में कही गई है। अगला है, जिस कवि की, कवि में कल्पना ही की समाहार शक्ति के साथ भाषा की समाशक्ति जितनी अधिक होगी उतना ही वह मुक्तक की रचना में सफल होगा। यह क्षमता बिहारी में पूर्ण रूप में विद्यमान थी। यह कथन मूलतः किस विद्वान का है? तो ये कथन जो है वो आचार्य शुक्ल का है। अगला है, रीति काल में नीति विषयक काव्यों की रचना इनमें से किसने नहीं की? तो रीत, जो नीति विषयक काव्यों की रचना नहीं की है वो है नागरी दास। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी विशेषता रीति मुक्त काव्य स्वच्छंदतावादी काव्य की मुख्य विशेषता नहीं है? तो इसमें जो है वो शैल्पिक चमत्कार प्रदर्शन नहीं किया गया है। अब है हिंदी काव्य शास्त्र की नामांकित कृतियों का सही अनुक्रम आ, क्या है? तो इसका जो सही अनुक्रम है वो है रसिक प्रिया, कवि कुलतरु, रस रहस्य और फिर काव्य निर्णय। अगला है, इनमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये जो वाक्य है वो सही नहीं है। उन्होंने अंग्रेजी में लिखी एक पुस्तक का बुद्ध चरित्र नाम से खड़ी बोली हिंदी हिंदी में पद पद्यानुवाद किया था। तो ये कथन जो है वो सही नहीं है। अगला है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की समीक्षा पद्धति से संबंधित कौन सा कथन गलत है?
तो इसका जो है वो कथन नंबर तीन जो है वो गलत है। समीक्षा के सैद्धांतिक मानदंड स्थापना का ऐतिहासिक काम आचार्य शुक्ल ने किया, लेकिन उन सिद्धांतों को व्यवहारिकता के धरातल पर कार्यान्वित करने का गुरुतर दायित्व उन्होंने भावी समीक्षकों को सौंप दिया। तो ये कथन जो है वो गलत है। बाकी तीनों के कथन जो है वो, ये तीनों कथन जो है वो सही है और ये कथन जो होता है वो गलत है। अब अगला प्रश्न है स्थापना और तर्क का। का स्थापना है कालजयी समीक्षक आचार्य रामचंद्र शुक्ल श्रुति मार्ग के नहीं मुनि मार्ग के अनुयायी थे। तर्क, क्योंकि उन्होंने किसी विचार या सिद्धांत को वे गतानुगतिक रूप में स्वीकार न कर अपने विवेक की कसौटी पर कसने के बाद ही उसे स्वीकार करते थे। तो ये दोनों कथन जो है वो सही है। अगला प्रश्न है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी की समीक्षा पद्धति से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो, तो इसमें जो कथन नंबर दो है, शुक्ल के सिद्धांतों को यथावत स्वीकार कर छायावाद काव्य की सौंदर्य शास्त्रीय समीक्षा की, तो ये कथन जो है वो गलत है। अगला है निबंधकार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी से संबंधित कौन सा कथन गलत है? तो उनका है इनमें गंभीर अनुसंधान परक निबंधों में तत्व चिंतन की प्रधानता और विनोदमयता का अभाव है। तो ये कथन जो है उनके संबंध में गलत है। अगला है नाटककार प्रसाद से संबंधित कौन सा कथन आ, सही नहीं है? तो उनका जो ये कथन नंबर चार है, उन्होंने सभी नाटक रंगमंच को ध्यान में रखते हुए लिखे हैं और पूर्णतः अभिनय है। तो ये कथन जो है गलत है, क्योंकि उनके नाटकों में हम जब देखते हैं तो पात्रों की बहुलता है। तो उन्होंने और उनके द्वारा ही ये कथन है कि नाटक के लिए रंगमंच होना चाहिए, रंगमंच के लिए नाटक नहीं। तो ये कथन जो है वो गलत है। अगला प्रश्न है, प्रसाद के नाटकों और उनके पात्रों से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? ध्रुव स्वामी नारी अधिकार की आवाज़ बुलंद करती है, तो ये सही है। काव्यात्मक प्रसाद के नाटकों की बहुत बड़ी विशेषता है, तो ये भी सही है। स्कंदगुप्त मातृभूमि के उद्धार के लिए अकेला युद्ध करने को तैयार है, तो ये भी सही है। चाणक्य लक्ष्य सिद्धि के लिए साधन की पवित्रता को आवश्यक मानता है, तो ये कथन जो है वो गलत है।
अगला प्रश्न है, धर्मवीर भारती के अंधा युग से संबंधित कौन सा कथन गलत है? तो कथन जो है ये पहला जो है ये कथन गलत है कि यह एक गीति नाट्य है जिसमें महाभारत युद्ध के प्रारंभ को आधार बनाया गया है, तो ये कथन जो है वो गलत है। अगला जो है वो है मिलान का। तो एक और द्रोणाचार्य जो है वो सुरेंद्र वर्मा का है। ओह सॉरी, एक और द्रोणाचार्य शंकर शेष का नाटक है। देवयानी रमेश बख्शी का है। आठवां सर्ग सुरेंद्र वर्मा का है। बकरी सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का नाटक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है थ्री। अगला है भारतेंदु कालीन साहित्य और उनकी प्रवृत्तियों से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? राजभक्ति की अपेक्षा राष्ट्रभक्ति को प्राथमिकता देते हुए इस काल के साहित्यकारों ने अंग्रेजी राज्य की सब प्रकार से भर्त्सना भर्त्सना की है, तो ये कथन सही नहीं है। अब है भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें जो कथन नंबर तीन है, गद्य और पद्य दोनों में ही उन्होंने खड़ी बोली हिंदी का व्यवहार किया है, तो ये कथन जो है गलत है। अगला है, इनमें से किस कवि साहित्यकार का संबंध भारतेंदु काल से नहीं है? तो इनमें जो राधिका रमण प्रसाद सिंह है, इनका संबंध भारतेंदु काल से नहीं है, बाकी तीनों का संबंध भारतेंदु काल से है। अगला प्रश्न है, स्त्री विमर्श की दृष्टि से इनमें से किस लेखिका की गणना घोषित नारीवादी लेखिका के रूप में की जाती है? तो इनमें से प्रभा खेतान जो है वो घोषित नारीवादी लेखिका के रूप में जानी जाती है। अब यहाँ पे सुमेलित करना यानी कि संयुक्ता स्वयंवर और आराधा अमर सिंह राठौर दोनों का ही आंसर फोर है, और जो महाराणा प्रताप है वो राधा कृष्ण दास की रचना है। अगला है, भारतेंदु नाटकों की रचना के मूल उद्देश्य से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें जो है परिनिष्ठित भाषा का विकास और विस्तार करना, ये जो कथन है वो सही नहीं है। अगला है, चींटी से लेकर हाथी पर्यंत पशु, भिक्षु से लेकर राजा पर्यंत मनुष्य, बिंदु से लेकर समुद्र पर्यंत जल, अनंत आकाश, अनंत पृथ्वी, अनंत पर्वत सभी पर कविता हो सकती है, उक्त कथन किस विद्वान का है? तो ये कथन जो है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का है। अगला है, भारतेंदु कालीन पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित विषय वस्तु से संबंधित कौन सा कथन गलत है? तो इसमें जीवन के मार्मिक भाव व्यंजक चित्र प्रस्तुत करने वाली छोटी छोटी कलात्मक कहानियां, ये कथन जो है वो गलत है। अगला है, प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचनाओं का सही कालक्रम किस विकल्प में है? तो इसका जो सही विकल्प है तो इसका जो सही विकल्प है वो है वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती, चंद्रावली, भारत दुर्दशा और नील देवी, ये इसका सही अनुक्रम है। अगला है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार मैथिली शरण गुप्त की रचनाओं का कालक्रम अनुसार सही विकल्प क्या है? तो इसका है भारत भारती, साकेत, यशोधरा और विष्णु प्रिया। अगला है, राम नरेश त्रिपाठी द्वारा संकलित संपादित कविता कौमुदी संग्रह के संब, से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो यह संग्रह दस खंडों में विभक्त है, ये कथन सही नहीं है। अगला है, निम्नलिखित पत्र पत्रिकाओं को उनके संपादकों से मिलान करना। तो प्रजाहितैषी राजा लक्ष्मण सिंह, समालोचक चंद्रधर शर्मा, गुलेरी बालकृष्ण भट्ट, बी ब्राह्मण प्रताप नारायण मिश्र और आनंद कादम्बिनी जो है वो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। तो ये जो है इसका जो सही आंसर है वो है अच्छा, ये इसका जो सही आंसर है हम्म ये है। अगला प्रश्न है, रहस्यवाद दस इनमें से छायावादी काव्य से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें जो है रहस्यवाद इसका प्रमुख अंग है, ये कथन जो है वो सही नहीं है। इनमें से प्रगतिवादी प्रयोगवादी कविता से संबंधित कौन सा कथन गलत है? इसमें बौद्धिक स्तर पर, तो इसमें जो है कथन नंबर दो, इसमें कविता के शिल्प को विषय वस्तु से अलग माना गया है, ये कथन जो है वो सही नहीं है। अगला है, नई कविता से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें जो है यह आधुनिकता और समसामयिकता के संदर्भ में विराट मानव के महत्व को स्थापित करती है, ये कथन जो है वो सही नहीं है। तो इनमें से किस कवि की रचनाएं तार सप्तक प्रथम में संकलित नहीं है? तो वो है शकुंतला माथुर, इनकी रचनाएं जो है प्रथम सप्तक में नहीं है। तो इनमें से किस कवि की रचनाएं तीसरा सप्तक में नहीं है? तो वो है केदारनाथ सिंह। अगला है, इनमें से किस कवि की रचनाएं दूसरा सप्तक में नहीं है? तो वो है कुंवर नारायण। अगला है, इनमें से किस कवि की रचनाएं चौथा सप्तक में नहीं है? तो वो है नंद किशोर, चौथा सप्तक में है तो वो है नंद किशोर आचार्य। अगला है, निम्नलिखित कहानियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमिलित कीजिए। तो पाजेब जो है वो जैनेन्द्र की कहानी है, हार की जीत सुदर्शन की कहानी है, बूढ़ी काकी प्रेमचंद की और रोज जो है वो अज्ञेय की है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर तीन। अब अगला है, इनमें से कहानियों को उनके कहानीकारों के साथ सुमेलित करो। तो यही सच है मन्नू भंडारी का है, राजा निर्वंशिया कमलेश्वर का है, जिंदगी और जोंक अमरकांत का है, गदल जो है वो रांगे राघव की रचना है। अब अगला देखते हैं, इन महिला कहानीकारों को उनकी कहानियों के साथ सुमेलित करो। तो ममता कालिया, उसका यौवन, नासिरा शर्मा, पत्थर नासिरा तो ममता कालिया, उसका यौवन, नासिरा शर्मा, पत्थर गली, अलका सरावगी, कहानी की तलाश में, मेहरुनिसा परवेज जो है वो अंतिम चढ़ाई। अगला है, निम्नलिखित कृतियों को उनकी रचनाकारों के साथ सम्मिलित कीजिए। तो चित्रलेखा जो है वो भगवती चरण वर्मा की रचना है। कब तक पुकारू, रंगे राघव, पढ़ती परिकथा, फणीश्वरनाथ रेणु, और जो मानस का हंस है वो अमृतलाल नागर की रचना है।
चित्रलेखा भगवती चरण वर्मा की। अगला है निम्नलिखित रचनाकारों को उनके रचना का रचनाओं के साथ सम्मिलित करना। तमस भीष्म साहनी की रचना है। कुरु कुरु स्वाहा मनोहर श्याम जोशी, राग दरबारी श्रीलाल शुक्ल, आधा गांव राही मासूम रजा की कहानी है। अगला है माखनलाल चतुर्वेदी कृत साहित्य देवता की गणना किस साहित्य के अंतर्गत की जाती है? तो ये जो है वो निबंध है, एक भावात्मक निबंध है। प्रकाशन वर्ष की दृष्टि के साथ से आगे की काव्य रचनाओं का सही क्रम विकल्प में है। तो इसकी जो रचनाओं का क्रम है वो है बावरा अहेरी, इंद्रधनुष रो, रौंदे हुए, अरि ओ करुणा प्रभाव में, आंगन के पार द्वार। तो ये रचनाओं का अनुक्रम है। अगला है जो है वो है रचनाओं का मिलान। राजी सेठ, तीसरी हथेली, स्वयं प्रकाश, सूरज कब निकलेगा, अब्दुल बिस्मिल्लाह, अतिथि देवो भव, मैत्रेयी पुष्पा, चिन्ह चिन्हार। अगला है प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से पंत की काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? तो वो है ग्रंथि, गुंजन, युगांत, युगवाणी, स्वर्ण धूली। अगला है प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से महादेवी वर्मा की रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है? तो उनका है निहार, रश्मि, निर्जा और दीपशिखा। अगला है प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से प्रकाश की प्रका, प्रसाद की इन काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? कानन कुसुम, आंसू, लहर, कामायनी। तो अगला है निम्नलिखित रचनाओं रचनाकारों को उनकी रचनाओं से सुमेलित करना। संशय की एक रात, नरेश मेहता। चांद का मुंह टेढ़ा है, मुक्तिबोध, आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय, संसद से सड़क तक धूमिल। अब है निम्नलिखित रचनाकारों को उनकी रचनाओं के साथ सम्मिलित करना। तो यहाँ पे ऋतुराज जो है वो अंगिरस, केदारनाथ अग्रवाल फूल नहीं, रंग बोलते हैं, नागार्जुन, नागार्जुन जो है वो बादल को घिरते देखा है। आ, और अशोक वाजपेयी जो है एक पतंग अनंत में। अब अगला प्रश्न फिर से जो है वो मिलान का ही है। नरेश मेहता, वन पाखी सुनो, शमशेर बहादुर बात बोलेगी, और केदारनाथ अभी बिल्कुल अभी, नंद किशोर आचार्य जल है कहाँ। अगला है निम्नलिखित यात्रा वृत्तांत विषय को रचनाओं को उनकी रचनाओं से मिलान करना। आन राकेश, अरे यायावर, रहेगा याद, अज्ञेय की रचना है। और हँसते निर्झर दहकती मिट्टी, पैरों में पंख बांधकर रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। और ये जो है वो हँसते निर्झर विष्णु प्रभाकर की रचना है, तो इसका जो है टू है। अब है मृणाल पांडे, पटरंग पुराण, राजी सेठ, तत्सम, सूर्यबाला, अग्नि पंखी, मैत्रेय पुष्पा, इदनम। अब है निम्नलिखित रच आत्मकथाओं को उनके रचनाकारों से मिलान करना। जूठन, ओम प्रकाश वाल्मीकि, अपने अपने पिंजरे जो है वो मेहर मोहनदास नैमिष राय का है। अर्धकथा डॉक्टर नागेंद्र की है। धरती अपनी अपनी धरती अपने लोग रामविलास शर्मा का है। निम्नलिखित संस्मरणों को उनके रचनाकारों से मिलान करना। चेतना के बिंब डॉक्टर नागेंद्र का है। स्मृति की रेखाएँ महादेवी वर्मा का। दीप जले शंख बजे कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का है। हम हशमत कृष्णा सोबती का है। अब किस साहित्यकार ने राष्ट्र मातृभूमि को सगुण मूर्ति सर्वेश की कहकर वंदना की थी? तो वो है मैथिली शरण गुप्त ने। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा पत्रकार पत्र, पत्रकारिता सरस्वती पत्रिका के माध्यम से जन रुचि जागृत परिष्कृत करने वाले कौन सा कथन सही नहीं है?
तो इसमें गद्य और पद्य की भाषाओं को अलग-अलग रखने का अनुरोध करना, तो ये कथन जो है वो सही नहीं है। अगला जो है वो फिर मिलान है, अंधेरे बंद कमरे, मोहन राकेश, जिंदगी नामा, कृष्णा सोबती, बलचनमा, नागार्जुन, सूरज का सातवां घोड़ा, धर्मवीर भारती। अब निम्नलिखित रचनाओं को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित। रानी केतकी की कहानी, इंशाअल्लाह खान, भाषा योग वशिष्ठ, रामप्रसाद निर्मल निरंजनी, चंद छंद वर्णन की महिमा, गंग कवि और पद्म पुराण जो है वो लल्लू लाल की रचना है। अगला है निम्नलिखित रचनाकारों को उनके रचनाकारों के साथ तुलसीदास निराला की रचना है, वैदेही वनवास हरिऔध की रचना है, हिम तरंगिनी माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है और रसवंती जो है वो दिनकर की रचना है। तो दोस्तों ये थे RPSC का जो क्वेश्चन paper 2 है हिंदी साहित्य का, उसके प्रश्न पत्र 2014 के क्वेश्चन पेपर। तो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो इसी प्रकार से अगर आप भी चाहते हैं कि किस टॉपिक पे मैं वीडियो तैयार करूं तो कमेंट बॉक्स में वो भी ज़रूर बताइएगा। तो इसी अगर आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। तो इसी प्रकार से नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो वो आप लोगों के पास ज़रूर पहुंचे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।